Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज का हमारा टॉपिक है प्रोलॉन्ग्ड लेबर, ठीक है। ऑब्स्टेट्रिक नर्सिंग जीएनएम थर्ड ईयर का ये जो हमारा टॉपिक है। सो मैं इसके रिटर्न नोट्स नहीं बना पाई, सो मैंने बुक पर ही करेक्शंस कर ली थी, ठीक है। मैं अच्छे से आपको बुक से ही समझा दूंगी। सो ये टॉपिक को कहीं नेट से मुझे ऐड नहीं करना पड़ा इसमें, सो बुक में काफ़ी अच्छा दिया हुआ था, ठीक है। सो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपने मेरे चैनल पर पहली बार ही विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। सो आइए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। एंड इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने मेरी इंस्टाग्राम आईडी भी दी हुई है, सो आप उस पर जाकर भी पूछ सकते हैं, ठीक है। सो प्रोलॉन्ग लेबर सबसे पहले है definition. The labor is said to be prolonged when the combined duration of first and second stage is more than arbitrary time limit of 18 hours, ठीक है। एक लेबर को प्रोलॉन्ग्ड, प्रोलॉन्ग, ठीक है, नाम से हमें कंफर्म हो रहा है कि काफ़ी ज़्यादा लंबे समय तक, तब, तब कहा जाता है प्रोलॉन्ग्ड जब कंबाइंड दोनों का फर्स्ट एंड सेकंड स्टेज दोनों की टाइम लिमिट जो 18 घंटों से ज़्यादा हो जाए, ठीक है, उसको हम प्रोलॉन्ग्ड लेबर बोलेंगे। वैसे तो नॉर्मली 12-14 घंटे मानी जाती है, तो फिर भी इन्होंने 18 घंटे बताई है। अगर इससे भी ज़्यादा टाइम ले रही है वुमेन डायलिटेशन में तो उसको हम प्रोलॉन्ग्ड लेबर बोलेंगे। Prolonged labour is not symptom with inefficient uterine contraction, ठीक है। प्रोलॉन्ग्ड लेबर एक सिम्टम नहीं है, सो ये तो एक इसमें यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शंस कम पड़ जाती हैं, ठीक है। Inefficient uterine contraction, uterine contractions जब कम आती हैं, ठीक है, ये प्रोलॉन्ग्ड लेबर को कॉज करती हैं। But labour may also be prolong due to pelvic और फीटल फैक्टर। बट जो एक लेबर है वो यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन कम आने से ही नहीं प्रोलॉन्ग्ड होती, बल्कि पेल्विक या फीटल फैक्टर से भी हो सकती हैं। बेबी बिग साइज हो सकता है, ठीक है, एंड जो पेल्विक है वो कॉन्ट्रैक्टेड हो सकता है, कोई और डिफ़िकल्टी भी हो सकती है। नेक्स्ट है हमारे पास causes of prolong labour. So 5 marks का ये 10 ईयर में क्वेश्चन आया हुआ है कि ओनली हमको कॉजेज लिखनी है प्रोलॉन्ग लेबर के, ठीक है। सो उसके आप क्या लिखोगे, first stage and second stage के अकॉर्डिंग आप लिख लोगे, ठीक है। आप ऐसे बना लेना कॉजेज, इधर लिख लेना फर्स्ट स्टेज, इधर लिख लेना सेकंड स्टेज, ठीक है।
सो फर्स्ट स्टेज में क्या होता है, तो नेक्स्ट आपने लिख लेना है, यहाँ पर लिख के बताती हूँ। फर्स्ट स्टेज लिख के इसके थ्री हो गए, ठीक है, थ्री पी हो गए, fault in power, fault in passage, fault in passenger. So आप इनके बॉक्सेस वगैरह अच्छे से गुब्बारे वगैरह बना लेना, ठीक है। फर्स्ट स्टेज में क्या होगा, failure to dilate the cervix is due to dilation में फेलियर सर्विक्स, सर्विक्स की डायलेशन में फेलियर कहाँ से आएगा, fault in power, fault in power, abnormal uterine contraction हो सकती है, ठीक है, जिसमें यूट्राइन इनर्शिया आएगा, कॉमन होता है। Incoordinate uterine contraction, uterine contraction सही तरह से नहीं आ रही, ठीक है, जो पावर, ठीक है, ताकत आ गई। नेक्स्ट है फॉल्ट इन पैसेज, पैसेज मतलब रास्ता जहाँ से लंघना है, बेबी ने पास आउट होना है। कॉन्ट्रैक्टेड पेल्विस हो सकता है, सर्विकल डिस्टोकिया हो सकता है, पेल्विक ट्यूमर हो सकता है एंड फुल ब्लैडर भी हो सकता है। नेक्स्ट है फॉल्ट इन पैसेंजर, पैसेंजर जिसने गुजरना है मतलब कि बेबी, माल पोजीशन हो सकती है, ठीक है, माल प्रेजेंटेशन हो सकती है, ब्रे ब्रो ब्रीच कोई भी, ठीक है, कॉन्जेनिटल एबनॉर्मेलिटी हो सकती है, हाइड्रोसेफेलस बेबी का जो सिर है वो बड़ा हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है अदर्स आ जाएँगी इसमें, ठीक है। अर्ली एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ सिडेटिव्स, जो सिडेटिव्स मदर को अर्ली बहुत ज़्यादा पहले दे दिए, ठीक है, तो उसका ब्रेन कम ही नहीं कर रहा, काम ही नहीं कर रहा, ठीक है। नेक्स्ट है सेकंड स्टेज, जैसे आपने थ्री बॉक्स बनाए थे फर्स्ट स्टेज के, जैसे कि fault in power, fault in passage, fault in passenger, वैसे ही सेकंड स्टेज के बना लेना, ठीक है। फर्स्ट है फॉल्ट इन पावर, जिसमें यूट्राइन इनर्शिया हो सकता है, इनएबिलिटी टू बेयर डाउन, ठीक है, कॉन्ट्रैक्शंस नहीं आ रही, रीजनल और एपिडुरल एनाल्जेसिया हो सकता है, ठीक है, कंस्ट्रिक्शन रिंग बन सकती है। कंस्ट्रक्शन रिंग का टॉपिक मैंने वीडियो प्रोवाइड की हुई है, ठीक है, आपको उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो देख लेना कंस्ट्रक्शन रिंग कैसे बनती है। नेक्स्ट है फॉल्ट इन पैसेज, पैसेज मतलब रास्ता जहाँ से बेबी ने मूव करना है, ठीक है। सेफेलोपेल्विक डिस्प्रोपोर्शन हो सकता है, एंड्रॉयड पेल्विस हो सकता है, कॉन्ट्रैक्टेड पेल्विस हो सकता है, ठीक है, undue resistance of the pelvic floor, ठीक है, पेरिनियम स्पाज्म हो सकता है, ठीक है, कोई ओल्ड स्कारिंग को कोई पहले से स्कार बना हुआ है, ठीक है, सो उससे भी जो पेल्विक कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है, सॉफ्ट टिश्यू पेल्विक ट्यूमर हो सकता है। नेक्स्ट है फॉल्ट इन पैसेंजर, जिसने लंघना है मतलब फिटस बेबी, माल पोजीशन हो सकती है, माल प्रेजेंटेशन हो सकती है, ठीक है, बिग बेबी हो सकता है, लार्ज बेबी, ठीक है, कॉन्जेनिटल मालफॉर्मेशन हो सकती है।
तो ये हो गए कॉजेज, ठीक है, प्रोलॉन्ग्ड लेबर के। नेक्स्ट है डायग्नोसिस, कि हमको कैसे पता लगेगा कि प्रोलॉन्ग लेबर है। Prolonged labour is not a diagnose but it is a manifestation by an abnormality cause of which should be detected by through abdominal and vaginal examination. Abdominal and vaginal examination से हम पता लगा सकते हैं कि प्रोलॉन्ग लेबर है। ड्यूरिंग वेजाइनल एग्जामिनेशन, जब हम वेजाइनल एग्जामिनेशन करते हैं, if a finger is accommodate in between the cervix and the head during uterine contraction, pelvic adequacy can be reasonably establish, ठीक है। सो जब हम वेजाइनल एग्जामिनेशन करेंगे कॉन्ट्रैक्शन के बीच, तब हमको अगर डायलिटेशन फील हो रही है तो ठीक है, अगर नहीं हो रही तो लेबर प्रोलॉन्ग्ड है, ठीक है। Intranatal imaging, ultrasonography and MRI से भी हम फीटल स्टेशन का और पोजीशन का पता लगा सकते हैं। सो, इस चार्ट से हम ईजिली हमको पता चल जाएगा। यहाँ पर है लेबर फेज, क्राइटेरिया और ट्रीटमेंट, ऑब्स्टेट्रिकल केयर और कॉन्सिक्वेंस, क्या नतीजा होगा, ठीक है। पहले इस यहाँ पर डिसऑर्डर्स लिखे होंगे, ठीक है, नल्ली पैरा के, मल्टी पैरा के, ठीक है। ये ऑब्स्टेट्रिकल केयर होगी नल्ली पैरा और मल्टी पैरा की, ठीक है। सो उलझना नहीं है। फर्स्ट है लेटेंट फेज, सेकंड है एक्टिव फेज, ठीक है। प्रोलॉन्ग्ड लेटेंट फेज, जब ट्वेंटी आवर से ज़्यादा टाइम हो जाए नल्ली पैरा में तो हम उसको प्रोलॉन्ग लेटेंट फेज बोलेंगे। मल्टी पैरा में जब फोर्टीन आवर से ज़्यादा टाइम हो जाए तो उसको हम प्रोलॉन्ग लेटेंट फेज बोलेंगे। नल्ली पैरा में सपोर्टिव केयर हम क्या करेंगे, ऑक्सीटोसिन देंगे जिसको एमनियोटॉमी बोलते हैं, ठीक है। C D not indicated, cephalopelvic disproportion, ठीक है। नेक्स्ट है सपोर्टिव केयर, हम मल्टी पैरा में क्या देंगे, ऑक्सीटोसिन देंगे, ठीक है, सेम। नेक्स्ट आ गया हमारा एक्टिव फेज, ठीक है, जिसमें क्या हो गया, प्रोट्रैक्शन डिसऑर्डर हो गया, ठीक है। इसमें डायलिटेशन 1.2 सेंटीमीटर से ज़्यादा कम होगी, ठीक है। इसमें मल्टीपैरा में 1.5 में से भी कम होगी, ठीक है। इसमें हम एक्सपेक्टेंट केयर करेंगे। नेक्स्ट है अरेस्ट डिसऑर्डर, क्या होगा, प्रोलॉन्ग डिक्लेरेशन फेज। जब हम प्रोलॉन्ग डिक्लेरेशन फेज डिक्लेयर कर देंगे, ठीक है, सो थ्री और से ज़्यादा टाइम हो जाएगा, इसमें वन टाइम वन और से ज़्यादा टाइम हो जाएगा, ठीक है। इसमें क्या है, सी डी इंडिकेटर कब होगा, जब rupture of membranes and no कोई भी प्रोग्रेस नहीं होगी, ठीक है।
नेक्स्ट है, अगर आपको इसमें जो जो समझाए तो वही वही लिखना, मेरे अकॉर्डिंग तो ये काफ़ी उलझन वाला है, ठीक है, तो आप ये मत लिखना। फेलियर टू डिसेंट, ठीक है, जब डिसेंट मतलब बेबी नीचे ना आए, उसमें फेलियर हो जाए तो क्या होगा, no descent in declaration phase और सेकंड स्टेज, सेकंड स्टेज में डिक्लेरेशन नहीं होगी, सेकंड फेज नहीं आएगा, तो उसमें क्या रिक्वायर होगा, सिजेरियन डिलीवरी होगी, ठीक है। सो नेक्स्ट आ गए डेंजर्स, फीटल को क्या हो गया एंड मैटरनल को, ठीक है। इसका भी आपने एक बॉक्स बनाकर यहाँ पर लिख लेना डेंजर, यहाँ पर फीटल, यहाँ पर मदर, ठीक है। फीसल, फीटल को क्या होगा, हाइपोक्सिया हो जाएगा, इंट्रा यूट्राइन इन्फेक्शन हो जाएगी, निमोनिया हो जाएगा, इंट्राक्रेनियल स्ट्रेस और हेमरेज हो जाएगी, ठीक है, increase risk of operative delivery हो जाएगी। नेक्स्ट है maternal, there is intra increase risk of incidence of distress हो जाएगा, पोस्टपार्टम हेमरेज पीपीएच हो जाएगी, ट्रॉमा, जेनिटल ट्रैक इंजरी हो जाएगी, ठीक है, increase operative delivery, vaginal instrumental delivery हो जाएगी या डिफ़िकल्ट सिजेरियन हो जाएगा, पुरपेरियल सेप्सिस हो सकता है, सब इन्वोल्यूशन हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास इसका ट्रीटमेंट। ट्रीटमेंट में सबसे पहले है फर्स्ट पॉइंट है प्रिवेंशन, सेकंड है एक्चुअल ट्रीटमेंट, ठीक है। प्रिवेंशन में क्या करेंगे, एंटीनेटल और अर्ली इंट्रानेटल डिटेक्शन कर लेंगे कि कोई बिग बेबी तो नहीं है, स्मॉल वुमेन तो नहीं है, माल प्रेजेंटेशन तो नहीं है, माल पोजीशन तो नहीं है, ठीक है, कि प्रोलॉन्ग्ड लेबर से बचा जा सके। यूज़ ऑफ पार्टोग्राफ, ठीक है, जो डिलीवरी के टाइम पार्टोग्राफ का यूज़ करेंगे, ठीक है, वो हेल्प करता है अर्ली डिटेक्टेशन में प्रोलॉन्ग लेबर की, ठीक है। तो जब प्रोलॉन्ग लेबर लगे तभी सिजेरियन सेक्शन हो सके, वुमेन की जान को बचाया जा सके, ठीक है। नेक्स्ट आएगा selective amniotomy and judicious augmentation. इसमें क्या है कि जब पता चल रहा है लो रप्चर है मेम्ब्रेन्स की, तो पहले से ही ऑक्सीटोसिन ड्रिप को लगा कर रखो। नेक्स्ट है change of position in labour. हमारे यहाँ पर क्या करते हैं कि जब वुमन ज़्यादा टाइम ले रही है तो उसको लेफ्ट लेटरल पोजीशन दिला देती हैं, ठीक है, टांगों को इकट्ठा करके। सो पोजीशन को चेंज करते रहना चाहिए, सुपाइन पोजीशन नहीं देनी चाहिए, ठीक है, इमोशनल सपोर्ट देनी चाहिए। नेक्स्ट है respectful maternity care is to be provided, ठीक है, मेटर्निटी मदर को केयर प्रोवाइड करनी चाहिए। नेक्स्ट है एक्चुअल ट्रीटमेंट, ठीक है, careful evaluation is to be done, find out. Careful evaluation करनी चाहिए प्रोलॉन्ग लेबर का कॉज को फाइंड करने के लिए, ठीक है, इफेक्ट ऑन मदर, मदर के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ रहा है, फीटर के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ रहा है, ठीक है।
इसमें प्रीलिमिनरीज क्या है? Correction of dehydration and ketoacidosis, ठीक है। इसमें क्या है, कीटोसिस को रिड्यूस करने के लिए, डिहाइड्रेशन को रिड्यूस करने के लिए, उसका रिस्क को कम करने के लिए जो ड्रिप लगा के रखनी हैगी है, ठीक है। Rapidly intravenous infusion of Ringer solution, ठीक है, ये लिखा हुआ है, वो प्रोवाइड करना है। नेक्स्ट है डेफिनेट ट्रीटमेंट, जो हमने प्रोवाइड करना ही करना है। Vaginal examination is done to verify the fetal presentation, ठीक है, विजाइनल एग्जामिनेशन पीवी करते रहना चाहिए फीटल की प्रेजेंटेशन और पोजीशन एंड स्टेशन को वेरीफाई करने के लिए, ठीक है। एमनियोटॉमी और ऑक्सीटोसिन इन्फ्यूज़न को जितनी ज़रूरत है उतना प्रोवाइड करना चाहिए, ठीक है। एक्टिव पेन रिलीफ प्रोवाइड करने हैं, ठीक है। एनाल्जेसिक्स प्रोवाइड करने हैं, ठीक है। सी सेक्शन डन करने हैं, ठीक है। When vaginal delivery is unsafe, जब वेजाइनल डिलीवरी अनसेफ है तो सिजेरियन सेक्शन परफॉर्म करना है। नेक्स्ट है सेकंड स्टेज जब डिले हो जाए, ठीक है। Short period of expectant management is reasonable provided to F H R, ठीक है। फीटल हार्ट रेट जो मॉनिटर करना है, ठीक है। Vaginal delivery is imminent, so otherwise क्या करना है, फोर्सेप डिलीवरी करनी है, वेंटोस डिलीवरी करनी है, ठीक है। सिजेरियन सेक्शन कर देना चाहिए। Difficult instrumental delivery should be avoided, जो जब पता है फोर्सेप से भी डिलीवरी नहीं होगी तो इंस्ट्रूमेंटल डिलीवरी फोर्सेप डिलीवरी को अवॉइड करना चाहिए। गाइज ये था हमारा आज का टॉपिक। अगर कुछ भी ना समझ आए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you for watching my video. Thank you.